एवरीवन, आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे कि GDCE जो फॉर्म आता है उसमें Educational Quelification, मेडिकल कैटेगरी और जो सर्विस समय होता है आपका कितना होना चाहिए, तो इस वीडियो में जानेंगे। इससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो गाइज, GDCE के जो थ्रू फॉर्म जो आता है उसमें फिलअप करने के लिए आपको सर्विस आवर होना ज़रूरी नहीं है। जैसे ही आप ज्वाइन करते हैं, अगर आपका ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग जैसे ही आपका समाप्त होता है तो आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। बहुत सारे दोस्त तो कमेंट कर रहे थे कि क्या हम नए जो ज्वाइनिंग हुआ है वो फॉर्म भर सकते हैं, तो बिल्कुल भर सकते हैं, क्योंकि इसमें अलग-अलग जो पोस्ट था, अभी जो ज्वाइन किए हैं न्यू ग्रुप डी वाले, तो उनको कुछ पोस्ट का जो ट्रेनिंग है वो तीन महीने का होता है, किसी का एक महीने का होता है, किसी का ट्रेनिंग नहीं होता है। तो जिनका ट्रेनिंग नहीं है वो भर सकते हैं, लेकिन अगर जिनका ट्रेनिंग है वो ट्रेनिंग जैसे ही ख़त्म हो तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सर्विस सीमा कोई तय नहीं होता है कि आपका सर्विस दो साल होना चाहिए, तीन साल होना चाहिए। तीन साल जो LDC फॉर्म आता है उसमें आपको तीन साल सर्विस आवर होना ज़रूरी है, लेकिन GDC में ऐसा नहीं है। तो पहला आपको जो डाउट था वो क्लियर हो गया। दूसरा डाउट है कि आपको मेडिकल कैटेगरी क्या होना चाहिए। तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग आपको मेडिकल कैटेगरी और Educational Quelification होना ज़रूरी है। तो चलिए आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आपको बता देते हैं कि कौन-कौन सा पोस्ट में क्या-क्या होता है।
तो दोस्तों, ये RRC central railway Mumbai का जो GDCE एग्ज़ाम का जो फॉर्म आया था 2022 में, उसका है। देखिए आपको नोटिफिकेशन नंबर जीरो एक दो हज़ार बाईस, डेट इक्कीस दस दो हज़ार बाईस। इसमें फॉर्म है अट्ठाईस दस दो हज़ार बाईस से लेकर के अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक फॉर्म भराया था। इसमें आरपीएफ का और आरपीएसएफ का इसमें अलाउ नहीं किया गया था। इसमें देखिए आपको जितने भी पोस्ट है, ज़्यादा पोस्ट इसमें नहीं है। जैसे स्टेनोग्राफर का है तो इसमें डिपार्टमेंट होता है जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव आता है, इसको मेडिकल कैटेगरी सी वन मांग रहा है। Educational Quelification की बात करें तो टेन प्लस टू होना चाहिए और इसमें आपको कम से कम पचास मार्क्स मिनिमम होना चाहिए, पचास परसेंटेज होना चाहिए। और इसमें टाइपिंग भी रहता है, तो इसमें टाइपिंग का जो है स्पीड वो दिया गया है। तो दूसरा पोस्ट है इसमें senior commercial cum ticket clerk, इसमें कमर्शियल डिपार्टमेंट में आता है, इसका मेडिकल कैटेगरी बी टू है। और इसमें डिग्री बात करें तो degree from recognise any university, यानी कोई भी आपको यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन होना चाहिए।
या इसके समकक्ष कोई भी स्नातक का डिग्री होना चाहिए। तीसरा है गुड्स गार्ड, इसमें आपको देखिए ऑपरेटिंग में आता है ए टू मेडिकल, और इसमें भी ग्रेजुएशन होना चाहिए। स्टेशन मास्टर है, ऑपरेटिंग डिपार्टमेंट में आता है, ए टू मेडिकल होना चाहिए और इसमें भी आपको ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए। इसी तरह से पाँचवा है junior accountant assistant, accountant department में आता है, सी टू मेडिकल होना चाहिए और डिग्री कोई भी यूनिवर्सिटी से यानी ग्रेजुएशन होना चाहिए। First and division honour master degree, यानी कि इसमें अगर फर्स्ट कैटेगरी में आते हैं तो मास्टर डिग्री होना चाहिए। छठा में देखिए junior commercial clerk cum ticket clerk, ये भी कॉमर्शियल डिपार्टमेंट में आता है, इसका medical category B one B two है, इसका मेडिकल कैटेगरी बी टू है और इसमें भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए। एस सी एस टी के लिए आपका पचास परसेंट से कम भी रहता है तो चलता है। अकाउंटेंट है क्लर्क, इसमें accountant department C two medical, ये भी आपको ट्वेल्थ होना चाहिए और एस सी एस टी के लिए आपको इसमें पचास परसेंट से कम मार्क भी रहता है तो चलता है। लेकिन आपको जो जनरल कैंडिडेट होते हैं उनको पचास परसेंट से कम मार्क्स नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से अलग-अलग पोस्ट के लिए जीडीसी में अलग-अलग मेडिकल कैटेगरी होना चाहिए।
तो गाइज ये था आज का जो GDCE फॉर्म आता है उसमें मेडिकल कैटेगरी, Educational Quelification और सर्विस सीमा कितना होना चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद।